बरसात हो रही हो और मिल जाए पकौड़े चटनी के साथ, खट्टी के साथ, खट्टी चटनी के साथ हरी वाली, तो बात ही आया, मज़ा आ जाए मौसम का। तो देखेंगे आज हम बनाएंगे पकौड़े, और पकौड़े भी बनाएंगे ना हम उड़द दाल के। तो उड़द दाल के पकौड़े बहुत आसान होते हैं बनाना, कुल तीन चार चीज़ों में बन के तैयार हो जाते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। ऊपर से कुरकुरे होंगे, अंदर से सॉफ्ट होंगे। तो सबसे पहले हम तैयारी कर लेते हैं। उनके लिए मैंने हरी मिर्च ली है। देखिए हरी मिर्च के साथ पकौड़े बनते हैं ना तो मज़ा आ जाता है खाने में। तो हरी मिर्च को हम डालेंगे बारीक काट के। बच्चों का भी ध्यान रखेंगे क्योंकि बच्चे भी होंगे घर में, तो बच्चे के हिसाब से हम हरी मिर्च को बारीक करके पकौड़ों में डालेंगे। और डालेंगे धनिया, धनिया को भी बारीक करके हम काट लेंगे। तो बने रहिए वीडियो में, आगे देखेंगे, बिल्कुल आसान तरीके से बताएंगे ये दाल के पकोड़े। बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाने का मन करेगा। जब भी बारिश हो रही होगी तभी आप कहेंगे कि अरे पकौड़े बना लें, और वो भी दाल वाले, वो वाले पकौड़े बनाएं जो उस दिन बनाए थे। तो इस तरह से देखिए हमने धनिया भी काट लिया है। अब ले लेते हैं जो दाल है। दाल को क्या करना है, ओवरनाइट नहीं भिगोनी है, ओनली दो घंटे दाल को भिगोना है। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होनी है दाल। तो देख पा रहे होंगे थोड़ा सा टाइट पन रह जाए इसमें, तो पकौड़े हमारे एकदम क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। अब इस दाल को, भिगो ही दाल को दो घंटे हमने भिगोया था और कई बार पानी से हमने दो तीन बार धुल लिया। तो अब इसको हम मिक्सी के ग्राइंडर जार में डाल देते हैं। अगर आपके पास मिक्सी नहीं है तो सिल जो होता है, सिल बटना जिसको बोलते हैं, उससे भी आप पीस सकते हैं, क्योंकि हमको बहुत बारीक नहीं चाहिए, बिल्कुल दाल मोटी-मोटी या दरदरी दाल हमको चाहिए होगी पकौड़े बनाने के लिए। तो देखिए हमने बिल्कुल दरदरी, आप देख रहे होंगे हाफ हाफ टुकड़े दाल के भी देख रहे होंगे। तो इस तरह से हमें दाल का पेस्ट चाहिए, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, बिल्कुल ऐसा नहीं है बिल्कुल फाइन पेस्ट करना। देख पा रहे होंगे आप दाल दिख रही है मोटी-मोटी। तो इस तरह से आप दाल को पीस के तैयार करेंगे। अब हम निकाल लेते हैं इसको एक बर्तन में। तो बर्तन में सभी दाल को हम अच्छे से निकाल लेते हैं। दाल थोड़ा उड़द की है तो चिपक जाती है बर्तन में, तो एक चम्मच की मदद से आराम से हम निकाल लेंगे। और थोड़ा सा जार में अगर दाल चिपकी हुई रह जाएगी ना, तो थोड़ा सा इसमें पानी डाल के चम्मच से चलाते हुए हम इसको दाल में ही डाल लेंगे। बस अब इस दाल में हम ये धनिया, धनिया डाल देते हैं, हरा धनिया, और थोड़ी सी डाल देते हैं हम ये लाल मिर्च जो बारीक करके हमने काटी थी। बस एक चीज़ और डालेंगे इसमें, तो हमारा बस ये मिक्सचर बनके तैयार हो जाएगा। तो ले लेते हैं नमक टेस्ट के अनुसार, और नमक के बाद डालेंगे हम अच्छा टेस्ट आए, पाचन क्रिया में भी प्रॉब्लम ना हो, तो उसके लिए डाल लेते हैं हम हींग। और हींग का टेस्ट बहुत आ-, अच्छा आता है इन पकौड़ियों में, तो ज़रूर डालिएगा, इसके बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो देखिए अब इसको हम कर लेते हैं मिक्स।
मिक्स को चलाते हुए चम्मच से मिक्स कर लेते हैं आराम से चलाते हुए, जिससे सभी दाल में हमारा नमक मिल जाए, हींग मिल जाए। तो देखिए ये मिक्सचर हमारा बन के तैयार हो गया है, बिल्कुल परफेक्ट मिक्सचर बना है। आप देख पा रहे होंगे गाढ़ापन इतना ही रखना, अगर पतला हो जाएगा तो पकौड़ी हमारी करारी नहीं बनेगी और टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। तो अब ले लेते हैं एक पैन, मैंने फैली हुई पैन ले ली है, आप कोई भी ले सकते हैं इसको। तो इस तरह से चम्मच की मदद से हम सभी को इस छोटे-छोटे आकार की एक तरफ से हम इनको डाल के तैयार कर लेते हैं, जैसे छोटी-छोटी पकौड़ी होती हैं। तो इस तरह से हमने पूरी कढ़ाई में एक एक चम्मच भर के ये मिक्सचर को डाला है। तो इस तरह से हमारी अच्छी पकौड़ी बन के तैयार हो जाएंगी। तो देखिए सभी को हमने डाल लिया है। अब क्या है, अब इसको हम छोड़ेंगे। गैस को आप मीडियम टू हाई रखेंगे, लो बिल्कुल नहीं करेंगे। लो करेंगे तो इसमें ऑयल भर जाएगा। देखिए जब पकौड़ी सिकने पे आ जाएंगी ना तो अपने आप ऊपर आ जाएंगी। देखिए देख पा रहे होंगे अपने आप इस तरह से ये ऊपर आ गई हैं। तो आने के बाद भी हम एक दो सेकंड छोड़ेंगे तब इनको पलटेंगे। देखिए आसानी से पलट जाएंगी, ना ही एक दूसरे से चिपकेंगी ना ही कढ़ाई में चिपकेंगी, ये आसानी से बनके तैयार हो जाएंगी। तो बस उलटते पुलटते इन पकौड़ियों को अच्छे से हम ब्राउन होने तक सेकेंगे। और यहीं पे जब तक हमारी पकौड़ी सिक रही हैं, जब तक तैयार हो रही हैं, तब तक मैं याद दिला दूं फ्रेंड, आप मेरी रेसिपी को शेयर ज़रूर कीजिए करिए, जिससे आप और लोगों तक मेरी ये नई नई रेसिपी पहुंचती रहें और वो भी कहें आपको कि वाह आपने क्या रेसिपी शेयर की है। और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा हर रेसिपी में कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है, आपने अगर ट्राई की तो आपकी बनी या नहीं बनी। तो इस तरह से इनको पलटते उलटते अच्छे से हम सेकते रहेंगे, कढ़ाई में पलटते रहेंगे और हम ब्राउन होने तक वेट करेंगे। देखिए हमारी पकौड़ी बिल्कुल ब्राउन हो गई हैं और अच्छे से सिक गई हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं। बिल्कुल अभी पास से दिखाएंगे कितनी अच्छी, बिल्कुल देखिए बिल्कुल ब्राउन होकर सिकी और देखने में कितनी अच्छी लग रही है, मुंह में पानी आ रहा है एकदम। तो देखिए और अब हम देखिए दूसरा घान भी हमारा तैयार हो गया है। हाँ फ्रेंड, एक बात और कहूँगी, अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर करिएगा, जिससे नई नई रेसिपी आप लोगों तक पहुंचती रहेंगी और नोटिफिकेशन भी पहुंचता रहेगा। एक बेल आइकन आता है उसको ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। पकौड़ी हमारी बनकर तैयार हो गई हैं, बिल्कुल परफेक्ट पकौड़ी हैं। तो इनको हरी चटनी के साथ या खट्टी खट्टी चटनी के साथ कैसे भी इनको खा सकते हैं। आप करारापन देख लीजिए पकौड़े का, देखिए कितना करारा है।
और अभी तोड़ के दिखाएंगे, अंदर से सॉफ्ट है बिल्कुल, देखिए बिल्कुल सॉफ्ट है, तो खाने में बहुत अच्छी लगती हैं। तो देखते रहिए मेरी नई नई रेसिपी, और मैं ऐसे ही नई एक रेसिपी के साथ आपको फिर से मिलूँगी अगली वीडियो में। तो इस बरसात इन पकौड़ियों का मज़ा लीजिए आज के डेट में, और बताइए कमेंट में कैसी लगी मेरी पकौड़ी। Thank you.